हेलो जी गुड मॉनिंग कुछ पेशेंट्स हमें पुछते हैं कुछ पेशेंट्स की क्वेरी होती है कि क्या अन्यन रब करना चाहिए एक्जीमा एक्ने जैसे स्किन प्रॉब्लम्स के लिए क्या raw onion rub करना सही होता है तो उसका जवाब यह है कि onion rub करने से कुछ लोगों को सही effect क्यूं मिलती है कुछ लोगों का eczema ठीक हो जाता है कुछ लोगों के scalp के problems ठीक हो जाते हैं ऐसा क्यूं होता है देखे onion में sulfur के गुण होते हैं sulfur कुछ form में onion में present होता है जो skin की problem के लिए बहुत अच्छा होता है पर यह सभी को same effect नहीं देता है क्यूंकि यह raw form में हम लगा रहे हैं कच्चे form में लगा रहे हैं तो ऐसा जरूरी नहीं है कि सबको eczema ठीक हो जाएगा या सबको acne ठीक हो जाएंगे सबको बाल जढ़ना कम हो जाएगा यह सभी को same effect नहीं देता है यह 50-60% cases में पाइदा देता है पर raw की जगा अगर हम potentized form में होमियोपतिक medicine के रूप में अगर sulfur लेते हैं 30 या 200 potency में या लगाते हैं external application करते हैं तो बहुत chances है कि वो अगर infection, inflammation, acne, eczema है तो chances है कि वो उसको clear कर दे तो raw form से कई बार क्या होता है reactions आते हैं ज्यादा eaching बढ़ जाती है ज्यादा dryness बढ़ जाती है तो वो same effect सारे के इसमें नहीं देती है अगर बहुत ज्यादा dry skin है, wet eczema नहीं है तो उसका उपयोग मत करिए क्यूंकि वो आपको बहुत burning, eaching वगेरा start करवा सकता है तो sulfur 30 या 200 potency में होमिपथिक medicine 5-5 pills इस दिन में 3 बार लेके देखिए या उसको cotton पे लेके लगा के देखिए scalp में भी लगा सकते है, skin पे, acne पे, eczema पे भी लगा सकते है थोड़ा सा proper way में सारी चीज़े करिए, किसी ने बोल दिया और हमने कर दिया फिर अगर बढ़ गया तो हम ही तकलीफ में आ जाते हैं तो ऐसा है जी, करके देखिए, thank you